Hi friends, welcome to my channel. Friends, आज की वीडियो में हम एंजल वन एप्लीकेशन में चार्ट के ऊपर अगर आपको कोई कैंडल यूज़ करनी है तो वो कैंडल कैसे लगानी है, कितने प्रकार की कैंडल्स होती है और हर एक कैंडल का क्या इंपॉर्टेंस होता है, ये सारी डिटेल्स बताने वाला हूँ। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए, बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए। तो सबसे पहले तो लॉगिन कर देना है। लॉगिन हमने एंजल वन में कर दिया है और अब हमें चार्ट ओपन करना है। अब कोई भी चार्ट आप ले सकते हो जो भी आप एनालिसिस करना चाहते हैं। जैसे मैं निफ्टी का चार्ट लेना चाहता हूं तो निफ्टी के ऊपर क्लिक करूंगा। निफ्टी के सारे जो स्टॉक्स हैं वो यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। तो व्यू मोर में जाते हैं और कुछ और स्टॉक्स जो है वो यहाँ पे देखने की कोशिश करते हैं। निफ्टी का चार्ट हमने ओपन कर दिया है, लोडिंग चार्ट हो रहा है। सबसे पहले निफ्टी के चार्ट पे देखेंगे। तो अब ये जो चार्ट मेरे सामने ओपन है ये ट्रेडिंग व्यू का चार्ट है जो जिसका सिंबल आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा। तो आप ट्रेडिंग व्यू के चार्ट के ऊपर भी कैंडल्स लगा सकते हैं। करंट जो कैंडल्स हमारे सामने लगी हुई है वो नॉर्मल कैंडलस्टिक कैंडल है, वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। ये जो कैंडल्स का सिंबल है इसके ऊपर अगर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको डिफरेंट डिफरेंट चार्ट के स्टाइल जो है वो दिखाई देंगे। जैसे बार कैंडल यूज़ करना, नॉर्मल कैंडल यूज़ करना, हॉलो कैंडल यूज़ करना, कॉलम्स यूज़ करना, हाइकिन आशी कैंडल यूज़ करना। ये डिफरेंट डिफरेंट कैंडल स्टिक्स हैं जो आप यूज़ कर सकते हैं। करंट हमने जो लगाया है वो कैंडल्स है। वो कैंडल्स किस तरीके से वर्क करते हैं मैं आपको बताता हूं। अब रेड कलर जो होता है वो बेरिश कैंडल का होता है और ग्रीन कलर जो होता है वो बुलिश कैंडल का होता है। यानी कि जिसमें बहुत ज़्यादा बाइंग हो रही है वो ग्रीन कलर की बुलिश कैंडल होगी, जिसमें बहुत ज़्यादा सेलिंग हो रही है वो रेड कलर की बेरिश कैंडल होगी। अब यहाँ पे आपको टाइम फ्रेम भी देखना होता है। ये जो पर्टिकुलर कैंडल है वो एक दिन की यानी वन डे की कैंडल स्टिक है। अब वन डे की कैंडल स्टिक हमें क्या बताती है कि ये कैंडल कहाँ पे ओपन हुई है, कहाँ पे उसने हाई मारा है, कहाँ पे लो मारा है और कैंडल कहाँ पे क्लोज हुई है। ये कैंडल आपको बताती है उस दिन का पूरा लेखा जोखा। अब जैसे जैसे आप यहाँ पे टाइम फ्रेम चेंज करोगे तो उस टाइम फ्रेम का लेखा जोखा आपको देखने के लिए मिलेगा। तो पूरे 15 मिनट का लेखा जोखा आपको ये कैंडल बता देगी कि कहाँ पे ओपन हुई है, कहाँ पे क्लोज हुई है, कहाँ पे इसका हाई और लो बना है। अब ये किससे तरीके से पहचानोगे आप? ग्रीन कलर की अगर कैंडल होगी यानी कि बुलिश कैंडल होगी तो वो नीचे ओपन होगी और ऊपर क्लोज होगी। और ये जो डंडे आपको दिखाई दे रहे हैं ये नीचे वाला डंडा लो का है और ऊपर वाला डंडा हाई का आपको प्रतीत करता है। तो रेड कलर की कैंडल क्या डिसाइड करती है? रेड कलर की कैंडल ऊपर ओपन होती है और नीचे क्लोज होती है। हर कैंडल का आपको इसी की तरीके से एनालिसिस करना है। रेड कैंडल बेरिश होती है जिसका ओपनिंग ऊपर के साइड में, क्लोजिंग नीचे के साइड में, और जो ग्रीन कलर की कैंडल होती है बुलिश कैंडल, इसका ओपन नीचे के साइड में और क्लोजिंग ऊपर के साइड में होता है। तो ये कैंडल आपको लगानी है। अब ये नॉर्मल कैंडल स्टिक है जो कि आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको बार कैंडल यूज़ करनी है तो आप बार कैंडल चार्ट यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे हम बार सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे आपको दिखाई देंगी ग्रीन और रेड कलर के बार्स। अब ये आपको क्या बताते हैं, यहाँ पे जो लेफ्ट साइड पे डंडा गया है ये आपको ग्रीन कलर कैंडल का ओपन बताएगा और राइट साइड का डंडा जो है वो ग्रीन कलर कैंडल का क्लोज बताएगा। रेड कलर में उससे उल्टा होता है। रेड कलर में पहले जो होता है वो यहाँ पे ओपन ऊपर के साइड में लेफ्ट साइड में और क्लोज जो होगा वो राइट साइड में आपको दिखाई देगा। तो ये बार कैंडल स्टिक है, तो इसका भी आप इस्तेमाल कर सकते हो। और अगर आपको इससे भी ज़्यादा अलग कैंडल स्टिक यूज़ करनी है तो हॉलो कैंडल यूज़ कर सकते हो। हॉलो कैंडल में ग्रीन, ग्रीन कलर होता नहीं है, वो पूरा ब्लैंक होती है। बड़ी कैंडल होगी तो ही आपको यहाँ पे ग्रीन कलर दिखाई देगा जिसमें ज़्यादा वॉल्यूम है। उसके साथ साथ आप हाइकेनिशी कैंडल का भी इस्तेमाल कर सकते हो। हाइकेनिशी कैंडल स्टिक जो होती है वो पुराने कैंडल के ओपन हाई लो और क्लोज के एवरेज के ऊपर नेक्स्ट कैंडल बनती है। तो इसका थोड़ा सा एनालिसिस अलग होता है, लेकिन ये दिखने में काफ़ी आसान होती है, डरावनी नहीं होती है, हर बार गिरावट नहीं हो रही है। हर बार कैंडल स्टिक में क्या होता है कि एक रेड बन रही है, एक ग्रीन बन रही है, तो वो सारी चीज़ें यहाँ पे नहीं दिखाई देती। क्लीन चार्ट होता है, जैसे ही तेज़ी होगी वो तेज़ी की तरफ ही दिखाएगा, गिरावट आएगी तो गिरावट की तरह ही आपको यहाँ पे पता चलेगा। लेकिन ये जो पर्टिकुलर कैंडल स्टिक है ये थोड़ी सी रिलायबल नहीं मानी जाती है मेरे हिसाब से। आप आपका देख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि इसका जो प्रीवियस कैंडल का ओपन हाई लो क्लोज होता है वो डिसाइड करता है कि नेक्स्ट कैंडल कहाँ पे ओपन होगी। उसका एवरेज जो होता है वो नेक्स्ट कैंडल के लिए ओपनिंग होता है। तो वो मुझे थोड़ा सा दिक्कत करता है, तो मैं यहाँ पे नॉर्मल कैंडल इस्तेमाल करता हूँ जो कि मुझे क्लीन सिग्नल देती है और कैंडल स्टिक पैटर्न पहचानने में भी मुझे मदद करती है। अब कैंडल स्टिक पैटर्न कौन से होते हैं इसके लिए मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा। अगर आपको हर एक कैंडल स्टिक के बारे में वीडियो चाहिए तो डिटेल में मुझे नीचे लिख देना कमेंट में, मैं उसका वीडियो आपके सामने लेकर आ जाऊंगा। लेकिन ये तरीका होता है आपका कैंडल यूज करने का एंजल वन के एप्लीकेशन के ऊपर, किसी भी चार्ट के ऊपर। अब हमने देखा निफ्टी का एग्जाम्पल, सेम आप किसी स्टॉक के ऊपर जा सकते हैं। जैसे मुझे एनटीपीसी का चार्ट देखना है तो यहाँ पे यहाँ पे हम एनटीपीसी का अगर चार्ट देखना चाहते हैं तो इस तरीके से चार्ट के ऊपर क्लिक करना है और आप देख सकते हैं सेम स्टॉक के ऊपर भी आप टाइम फ्रेम चेंज करके कैंडल्स जो है वो यहाँ पे देख सकते हैं। तो ये प्रॉपर तरीका होता है। इस प्रकार से आप इस सिंबल के ऊपर क्लिक करके ट्रेडिंग व्यू के चार्ट के ऊपर एंजल वन में कैंडल्स को यूज़ कर सकते हो, कैंडल्स को देख सकते हो। अगर आपको कैंडल्स के सेटिंग्स को चेंज करना है तो सिंपली इस सेटिंग्स के ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे नहीं, ऊपर जो सेटिंग्स है सेटिंग्स में आपको क्लिक करना है और जो कैंडल्स का आपका बॉडी है, विक्स है या बॉर्डर है, उसका कलर आपको चेंज करना है तो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। उसको सिर्फ ओके करना है कलर चेंज करके, जो भी कलर आपको पसंद है, रेड कलर नहीं चाहिए कोई और कलर चाहिए तो वो भी आप कर सकते हैं और उससे ओके करके आपका कलर जो है वो चेंज हो जाएगा। फिलहाल मैं इसी तरीके से यूज़ करता हूँ बाय डिफ़ॉल्ट जो है, और मुझे आसानी से ये सारी चीज़ें करने का मौका मिलता है। तो ये कैंडल स्टिक यूज़ करने का तरीका है, ये कैंडल स्टिक को आपको एंजल वन में यूज़ करने का तरीका है। I hope आपको कैंडल के बारे में एंजल वन में कैसे यूज़ करना है इसके बारे में डिटेल जानकारी मिल गई होगी। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कर द वीडियो, शेयर करना लोगों के साथ वीडियो। अगर कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, और अगर आपने अभी तक एंजल वन में अकाउंट ओपन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है, अभी जाके अकाउंट ओपन कर सकते हो और इस तरीके के चार्ट का मज़ा उठा सकते हो। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, आपके सपोर्ट की हमें बहुत ज़रूरत है। धन्यवाद।